दुलार है मान नंदा दिवी की जय जय बाबा गोल्यो जय स्री राजरा येश्वरी भाई कैसे हरो लाहाल चाल देव भूमे उत्राखन में ये मेरी पहली चुनावी सभा है अब मैं तय नहीं कर पा रहा हूँ कि ये प्रचार सभा है कि विजय सभा है ये जो सज्जन बहुत बढ़िया चित्र बना के लाए है मेरी माता जी का भी चित्र लाए है मैं आपका बहुत आभारी हूँ लेकिन आप ये उचा करते हैं तो पीछे वाले देख नहीं पाते हैं कि आप इसको नीचे रख देंगे इसको नीचे रख देंगे आप आपने मेरी बात मान ली इसलिए मैं आपका रुदै से आभार व्यक्ता करता हूँ मैं सबसे पहले जो पीछे धूप में तप रहे हैं उन सब की छमा मांगता हूँ हम लोगों ने जो सोचा था वो पैंडाल थोटा पड़ गया मैंदान थोटा पड़ गया और इसलिए जितने अंदर बैटे उससे ज़्यादा लोग बहार धूप में तप रहे हैं जो धूप में तप रहे हैं हमारी वबस्ता की कमी रही इसके लिए मैं आप सब की छमा मांगता हूँ लेकिन मैं आपको भी स्वाद दिलाता हूँ आप जो धूप में तप रहे हैं ये आपके तपस्या मैं बेकार नहीं जाने दूँगा मैं इसे विकास करकर के लोटा हूँगा आपके इस्प्यार के लिए मैं आपका बहुत आभारी हूँ ये लोग आपके लोग आपके लोग लोग अपके ली कहा को एम इसी वोग करको लग देव भूमि का यह आशिर्वाद यह मेरी बहुत बड़ी पूजी है देव भूमि कहर गाउं से मुझे आपका जो प्यार मिल रहा है आपके आशिर्वाद मिल रहे है मैं इसके लिए आपका रदय से बहुत बहुत आभारी हूँ भायो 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 और यह चुनावी सभावी ऐसे खेत्र में हो रही है जिसे मिनी इंडिया कहा जाता है और एक प्रकार से यह देव भूमी के भी आशिर्वाद है और मिनी इंडिया के भी आशिर्वाद है मैं जब भी उत्राखन की पवित्र धर्थी पर आता हूँ खुद को बहुत दन्य महसूस करता हूँ और इसी लिए ही मेरे दिल की गहराई से एक बात निकली थी और मैंने एक बार यहां कहा भी था देव भूमी के ध्यान से ही मैं सदा धन्य हो जाता हूँ है भाग्य मेरा है भाग्य मेरा सवभाग्य मेरा मैं तुम को शीष नवाता हूँ साथ्यों देव भूमी उत्तराखन के प्रती भाजपा का जो प्रेम है जो अपनत्व है वो जग जाहीर है हमें उत्तराखन को विक्सित बनाना है सबसे आगे लेकर जाना है और इसके लिए केंदर की भाजपा सरकार कोई कोर कसर बाकी नहीं छोड रही है बीते दस वर्सों में जितना विकास उत्तराखन का हुआ है उत्तना आज़ादी के बाद के साट पैसट साल में भी नहीं हुआ है आज उत्तराखन हर प्रकार की आधुनिक कनेक्टिविटी से जूड रहा है उत्तराखन में भाजपा ने गरीबों को पच्चासी हजार पके घर बना कर दिये है उत्तराखन में भाजपा ने बारा लाग घरों तक पानी का कनेक्शन पहुँचाया है यहाँ भाजपा सरकार ने पाँच लाग से जादा सौचालयों का निर्मान कराया है यहाँ की पाँच लाग से जादा महलाओं को उजवला गैस मुप्त गैस कनेक्शन दिया गया है यहाँ करीब तीन लाख लोगों को स्वामित्व योजना के तहट उनकी प्रापटी के काड दिये गए है उत्रा खंड के 35 लाग लोगों के पास पहले बैंक में खाते तक नहीं थे भाजपा सरकार ने 35 लाग लोगों के बैंक खाते खुलवाए हैं उन्हों बैंकों से जोड़ा भाजपा सरकार ने उत्रा खंड के छोटे किसानों के बैंक खातों में 2200 करोड रुपे से जादा सीधे बेजे हैं भाईयों बहनों ये सूची बहुत लंबी है लेकिन मैं इसमें आपका जादा समय नहीं लेता लेकिन इतने सारे काम कैसे होते हैं जमनियत सही होती है जमनियत सही होती है तो ऐसे ही काम होते हैं और इसलिए मैं कहता हूँ नियत सही तो नतीजे भी सही साथ्वियों आप जानते हैं कि मोदी ने भारत को दुनिया की तीसरी बड़ी आर्थिक ताकत बनाने की गारंटी दी है तीसरी बड़ी आर्थिक ताकत का मतलब है लोगों की कमाई बड़ेगी लोगों को नोकरी के आउसर बड़ेंगे गाम हो शहर हो सुविदा बड़ेगी और इसका बहुत बड़ा लाव ये देव हुमें मेरे उत्राखन को भी होगा और आप जानते हैं मोधी की गारंटी याने गारंटी पूरा होने की गारंटी अब याद कीजिए मैंने आप से कहा था कि यहां एम्स का सेटलाइट सेंटर बनेगा मैंने ये गारंटी पूरी करके दिखाई बाबा केदार के आसिरवात से मेरे मुँ से निकला था ये दसक उत्राखन का दसक होने वाला है कमल निशान पर पड़ा आपका हर गोट इसी संकल्प को और ससक्त करेगा साथियों मोदी की गारंटी ने उत्राखन के खर गर में सुविदा पहुँचाई है लोगों का स्वाभिमान बढाया है अब तीसरे टम में आपका ये बेटा एक और बड़ा काम करने जा रहा है मेरा लक्ष है आपको चोबिस गंटे बिजिली मिले बिजिली का बिल जीरो हो बिजिली का बिल जीरो हो और बिजिली से कमाई भी हो इसके लिए मोदी ने पी-एम सूर्य घर मुप्त बिजिली योजना शुरू किया है इसके तहट छत पर सोलर पैनल लगाने के लिए सरकार मदद दे रही है इससे जो एक मद्यमबर की परिवार होता है जिसके घर में तीन-चार पंखे हो एकाँ दो एसी हो बॉसिंग मशीन हो रेफ्रिजरेटर हो एक छोटी सी इलेक्टिक वेहिकल के चार्जिंग की बात हो तो करीब करीब उसको तीन-सो यूनिट बिजली कपती है ये तीन-सो यूनिट तो मुप्त मिलेगी और जरूरत से ज़्यादा जो बिजली होगी उसको सरकार खरीदेगी और आपको उससे कमाई होगी क्या आप योजना का लाब लेंगे जीरो बिल वाली योजना का लाब लेंगे तो उसकी एप्लिकेशन कर दीजिए उसका एप्लिकेशन का काम चालू है आपके इस सेवक ने बहनों के लिए नमो ड्रोन दीदी योजना भी बनाई है इसके तहट महिला स्वयम सहायता समू को लाखों रुपियों का ड्रोन दिया जा रहा है और हमारे लिए गर्व की बात है गाउं गाउं हमारी बहने ड्रोन पाइलोट बन रही है इसका भी बड़ा लाब यहाँ देव भूमी मेरे उत्राखन की बहनों बेटियों को भी होगा साथियों आपको लगता होगा इतना सारा काम मोदी कर रहा है गर गर कुछ न कुछ पहुँच रहा है तो यह मोदी फ़कता क्यों नहीं है यह मोदी रुखता क्यों नहीं है अरे कोई और होता तो मोज करता मोदी मोज करने के लिए पैदा नहीं हुआ है मोदी महनत करने के लिए पैदा हुआ है मोदी आपके लिए महनत करने के लिए पैदा हुआ है और इसलिए मेरे भाईयों बैनों ये जो दस साल में हुआ है ना पहले वालों से बहुंच जादा हुआ है हर कोई मानता है लेकिन मोदी नहीं मानता है मोदी तो कहता है ये दस साल में जो विकास हुआ है ना वो तो सिर्फ ट्रेलर है ट्रेलर अभी तो बहुत कुछ करना है अभी तो हमें देश को बहुत आगे लेकर जाना है और तब तक न रुकना है न ठकना है और अभी तो हमें ये हमारे उत्राखन को भी बहुत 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 आगे लेकर के जाना है मेरा प्रयास है कि केदार खन की तना ही मानस खन से भी देश और दुनिया और अधिक परिचित हो पिछले वर्ष मैं आधिक कैलास गया था तब पूरे देश ने इस छेत्र के अधुद सामर्त को देखा था और अभी मुझे अजय जी बता रहे थे कि पहले तो आधिक कैलास को कोई जानता नहीं था कभी कमार लोग आते थे संग्या मा मुश्किल से पांच जार होती थी अभी आंकड़ा लाखों में पहुंच रहा है साथियों खेती हो परियटन हो या फिर इंडस्ट्री इस छेत्र में अभूत पुर्वत संभावनाएं बनने जा रही है मैं उत्राखन के नवजवानों से कहूंगा मेरे हर भाई बैन से मैं कहना चाहूंगा आपका सपना आपका सपना ही मोदी का संकल्प है बीते वर्षों में यहां से पलायन रुका है वो दिन दूर नहीं जब रोजगार के लिए शहर गए साती वापस लोटेंगे भाई और बहनों मोदी के इन प्रयासों के बीच कॉंग्रेस और इंडी गडबंदन ने अपने इरादे दिखा दिये हैं कॉंग्रेस के शाही परिवार के शहजादे ने शहजादे ने अलान किया है कि अगर देश ने तीसरी बार बीचेती सरकार को चुनी आग लग जाएगी साट साल तक देश पर राज करने वाले दस साल सत्ता से बाहर क्या रह गए अब देश में आग लगाने की बात कर रहे है क्या ये आग लगाने की बात आपको मंजूर है क्या इस देश को आग लगाने देंगे क्या आग लगाने की ये भासा उचीत है क्या ये आग लगाने वाली भासा लोक्तंत की भासा है ऐसे लोगों को सजा करोगे पक्की सजा करोगे चुन चुन करके साप कर दो इस बार इनको मैदान में मत रहने दो भाईयो इमर्जन्सी की मानसिक्ता वाली कॉंग्रेस का भरोसा अब लोग तंत्र पर नहीं बचा है इसलिए वब जना देश के विरूद लोगों को भड़काने में चुट गई है साथियों कॉंग्रेस भारत को अस्थिर्ता के तरफ ले जाना चाहती है अराजत्ता में जोंकना चाहती है करना तका में कॉंग्रेस के एक बड़े नेता ने दक्षीन भारत को देश से अलग करने की बात कही दो तुकड़े करने की बात कही आप मुझे बताईए देश के तुकड़े करने की बात करने वालों को सजा मिलने चाहिए के नहीं मिलने चाहिए सजा मिलने चाहिए के नहीं मिलने चाहिए सजा मिलने चाहिए के नहीं मिलने चाहिए लेकिन कौंग्रेस ने क्या किया सजा देने के बजाय कौंग्रेस ने देश को बांटने की गोशना करने वाले को चुनाव का टिकट दे दिया उत्राखन के लोग भूल नहीं सकते कि इसी कौंग्रेस ने देश के वीर सपूत स्वर्गियब विपिन रावजी तक का अपमान किया था ऐसी कॉंग्रेस से देश वक्ती की भाषा उनकी देश वक्ती की बाते किसी के गले उतरती नहीं है साथियों कॉंग्रेस तुष्टी करण के दल दल में ऐसा दस गई है कि कभी देश हित का सोच ही नहीं सकते है यही कॉंग्रेस है जो गुष पेठियों को बड़ावा देती है लेकिन जब भाजपा CAA के माध्यम से माध भारती में आस्था रखने वालों को भारत की नागरिता देती है तो कॉंग्रेस को सबसे ज़्यादा तकलीब होती है इस ख्षेत्र के लोग भी जानते हैं कि पाकिस्तान और बंगला देश से जो सबनार्थी आये हैं उनमें से अधिकतर दलीद परिवार है हमारे स्षिक भाई बेन है हमारे बंगली भाई बेन है लेकिन कॉंग्रेस इन लोगों को नागरिता देना का विरोध कर रही है कॉंग्रेस कितना भी गोर विरोध करे इन लोगों के पास मोधी की गारंटी है और मोधी की गारंटी याने गारंटी पूरा होने की गारंटी साथियों इस धर्ती का सम्मंद तो गुरु नानग देव जी गुरु गोविन सी जी और उदासी सांथ गुरु रामराय जी से है कॉंगरेट ने देश का ऐसा बटवारा किया कि गुरु नानग जी की उस पवित्र धर्ती हमसे चीन गई दसकों तक अपने गुरु को हमें दूर्बिन से देखना पड़ा अब जाकर बीजेपी सरकार ने करतार पूर कोरिडोर बना कर लोगों की जिन्द की आसान की है कॉंगरेश कम जोरी न दिखा दे तो हमारी सीमा उपर नजार डालने की किसी की हिम्मत न होती इतने बड़े सिमे सिमा विबात न होता कॉंगरेश ने कैसे अपने हाथों से मा भारती के टुकड़े किये इसका एक और ताजा उदारन देश के सामने आया है यह हमारा उत्राखन तो वीर माताओं की भूमी है जो वीर संतानों को जन्म देती है यहां के वीर संतान मा भारती की एक एक इंच जमीन के लिए अपनी जान की बाजी लगा देते हैं लेकिन यही कॉंग्रेस पार्टी अभी जो एक बात सामने आई है तमिल नारू की बात तो तमिल नारू की है लेकिन यह वीरों की भूमी है मात्र भूमी के वक्ति क्या होती है उत्राखन को सिखाना नहीं पड़ता उत्राखन के लोगों को भी यह कॉंग्रेस का गुना जानना जरूरी है तमिल नारू के पास समंदर में एक कच्छा थिविव टापू है दीप है वो दीप भारत का हिस्सा था लेकिन कॉंग्रेस ने उसको शीलनका को देज दिया अभी दीप के आसमार भी कोई भारती है मच्वारे गल्ती से चला जाता है तो उसे गरपतार के आलोज ले आ जाता है जेल में बंद कर दिया जाता है आप मुझे बताएए ऐसी कॉंग्रेस जो भारत के टुकडे करने के उनके नेता बात करते हो जो कच्छ थिवु को दे देते हो क्या वो देश की रक्षा कर सकती है जरा पूरी ताकत से बताएए देश की रक्षा कर सकती है क्या कॉंग्रेस देश की रक्षा कर सकती है भाई और बहनो कॉंग्रेस ने तो देश के सिमावरती गाउं को भी देश का अखरी गाव मान कर वहां विकास करना बंद कर दिया था यह भाज़पा की सरकार है जिसने सीमा किनारे बसे गावों को देश का प्रथम गाव माना है वहां तेज गती से विकास किया है कॉंग्रेस की सरकार रहती तो आज भी पूरवस सैनिकों को वन रेंग वन पैशन नहीं मिल पाती लेकिन मोदी ने सैनिक परिवारों को गारंटी दी थी और इसे पूरा करके दिखाया आज देख भरके सैनिक परिवारों को वन रेंग वन पैंशन के एक लाग करोब रुक्ये से जादा मिल चुके हैं इस मैं से उत्राखन के भी हजारों परिवारों को लाब हो रहा है इसलिए ही मैं कहता हूँ नियत सही तो नतीजे सही साथियों चौबीस के इस चुणाओं में अब स्पस्ट रुप से दो खेमें बन गए हैं एक तरफ हम लोग इमान दारी और पारदर सीता चंता चनारदन के सामने ले करके आए हैं दूसरी तरफ प्रस्टाचारी परिवारबादी उनका जमावडा है ये प्रस्टाचारी मोदी को दमकी भी दे रहे हैं दिन राद गाली भी दे रहे हैं अब देखिए क्या खेल चल रहा है हम है जो कह रहे हैं प्रस्टाचार हटाओ और वो कहते हैं प्रस्टाचारी बचाओ आप मुझे बताए प्रस्टाचार हटना चाहिए कि नहीं हटना चाहिए प्रस्टाचार हटना चाहिए कि नहीं हटना चाहिए प्रस्टाचार से मुक्ती मिलनी चाहिए गर नहीं मुलनी चाहिए प्रस्टाचारी जेल जाने चाहिए गर नहीं जाने चाहिए प्रस्टाचारियों को सजा होनी चाहिए गर नहीं होनी चाहिए ये देश की आवाज है और मोदी आपकी हर आवाज को सुनता है और उसके लिए ताकत भी लगा देता है लेकिन साथियों मुझे कितनी गालिय दी जाएं कितने ही आरोप लगाए जाएं मोदी इनकी गालियों और धंकियों से डरने वाला नहीं है हर ब्रस्ट पर कारवाई चारी रहेगी और तीसरे टम की शुरुवात में अब दो सवादों महिने बाकी रहे हैं बहुत कम समय बाकी रह गया है तीसरे टम में ब्रस्टा चार पर और तेज प्रहार होगा ये मैं आपको गारंटी देने आया हूँ ब्रस्टा चार हर गरीब का हग चिनता है हर मद्वर का हग चिनता है और मैं गरीब का हग मद्वर का हग किसी को भी चिनने नहीं दूँगा ये मोदी की गारंटी है साथ्यों आने वाले पांक साल अभुपुर्व काम के और देश हित में बड़े फैसलों के होंगे लेकिन इसके लिए मेरी आप से प्रांथना है आपको मोदी को और मजबुत करना होगा करोगे करोगे जरा सब के समाहाथ उपर करके बताओ मोदी को मजबुत करोगे मोदी को नहीं ताकत दोगे मोदी को नहीं उर्जा दोगे उत्तराखन की सारी सिटों पर भाजपा को ज्यादा से ज्यादा वोटों से विजय दिलाने के लिए मैं आप से प्रार्थना करने आया हूँ नैनी ताल उदमसी नगर से हमारे साथी अजय भड़ जी चुनाव लड़ रहे हैं अल्मोडा से हमारे साथी अजय टम्ता जी चुनाव लड़ रहे हैं हमारे और दो साथी अपने अपने खेत्र में हैं हरिद्वार से त्रिमेंद्र सी रावज जी ट्री जी गड़वाल से स्रिमती माला राजरक्ष्मी जी और गड़वाल से भाई अनिल बलूनी जी सभी को इन पांचों मेरे साथियों को जीता करके उत्राखन ये कमल दिल्ली पहुचाए यही मेरी आपसे प्रातना है और इसलिए आपको याद रखना है फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार चार जून चार जून चार जून चार जून अच्छा मेरा एक और काम करोगे मेरा एक काम करोगे ऐसा नहीं हाथ उपर करके बताईए करोगे आप यहाँ से गाव जाएंगे तो वहाँ जो देवी देवता है वहाँ मोदी की सरफ से माथा टेकना है करोगे और गाव में सभी परिवार जनों को कहिएगा कि मोदी जी उतराखन में आये थे और आपको प्रनाम बेजा है मेरा प्रनाम पहुचाओगे गर गर पहुचाओगे और एक बात इस बार गर्मी जरा जादा ही तेजी से बढ़ रही है कितनी ही गर्मी क्यों न हो मतदान होगा कि नहीं होगा जादा से जादा मतदान होगा सुबे जलदी जलदी मद्दान होगा जलपां से पहले मद्दान होगा मैं सभी से आगर करूंगा गर्मी कितनी ही क्यों न हो लेकिन लोग तंत्र की रक्षा के लिए हमें अपना दाईत्व निभाना है निभाएंगे मेरे साथ दो लिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद प्रदान मंत्री मोदी ने रुद्रपुर में रैली को संबोधित किया और कहा देव भूमी का अशरवाद मेरी सबसे बड़ी पूंजी है उत्राखंड को विक्सित बनाने का लक्ष है जन तपस्या को विकास के रूप में लटाऊंगा ये बातें प्रदान मंत्री मोदी ने मंच से कही उन्होंने कहा कॉंग्रस ने देश के आखरी गावों की अंदेखी की है और पिछले 10 साल में उत्राखंड की तस्वीर मौजूदा सरकार के कामकाज से बदली है जितना विकास 65 सालों में नहीं हुआ वो पिछले 10 साल में हुआ है ये बातें प्रदान मंत्री मोदी ने उत्राखंड की जन जन से कही दस साल में जो विकास हुआ वो ट्रेलर है अभी देश को बहुत आगे लेकर के जाना है प्रधान मंत्री मोदी ने पलायन कर गए साथी पिछले 10 साल में वापस लौटे हैं ये बात भी उत्राखन की जनता के सामने रखी रुद्रपुर की रैली में प्रधान मंत्री मोदी ने ये बाते कहीं तीसरे टर्म में कई बड़े फैसले लिये जाएंगे सरकार की ओर से झाल